दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर आलोक चौधरी, आप देख रहे हैं Dr Alok Vet Club. बेजुबानों की ज़िंदगी को बचाना, उनके स्वास्थ्य का ख्याल रखना और किसानों की मदद करना, इसी उद्देश्य से आप तक ये वीडियो लेकर आते हैं। जैसा देख रहे हैं स्थिति, ये अगला पैर देखा है आपने, फ्रैक्चर हो गया है कम्प्लीटली, और ये गोवंश घायल हो गया था और भाग के आया और इसी दलदल में गिर गया जो किनारे दिख रहा है आपको, तो वहाँ से निकाला गया, निकाल के बाहर किया गया है और ये इंजेक्शन लगाए जा रहे हैं, निमोसलाइड पैरासीटामॉल पेन किलर पंद्रह एम एल और साथ में टोनोफास्फान दस एम एल और ट्राइबीबेट दस एम एल, ये इंजेक्शन लगा दिया जा रहा है। और जो टूटा हुआ है उसको प्लास्टर चढ़ाया जाएगा। और टूटे हुए हड्डी जैसे देख रहे हैं घुटने के ऊपर टूटा हुआ है, तो थोड़ा सा बढ़ा के नीचे तक पैर और ऊपर तक चढ़ाना पड़ेगा प्लास्टर। तो ऐसी स्थिति में प्लास्टर ऑफ पेरिस का रेडीमेड बैंडेज आता है, उसी को लगाया जाएगा। तो सबसे पहले सेट करना ज़रूरी होता है, पैर खिंचवा के आगे की तरफ पीछे बढ़िया से पकड़ के होल्ड करके, क्योंकि ये टूटा हुआ है मोस्ट प्रोबेबली एक दिन पहले, तो स्वेलिंग भी आ गई है। तो स्वेलिंग हटाने के लिए पेन किलर दो तीन दिन चलेगा, लेकिन प्लास्टर लगाने के बाद देखना पड़ेगा, अगर गैप हो जाता है तो काट के प्लास्टर फिर से एक करना पड़ेगा, नहीं तो करीब एक से डेढ़ महीने छोड़ने के बाद प्लास्टर काटा जाएगा, तब देखा जाएगा स्थिति क्या होती है। और ये देखिए प्लास्टर चढ़ा दिया जा रहा है बढ़िया से, और थोड़ा सा एग्जॉस्ट हो गया है गोवंश, धीरे धीरे रिकवरी होगी इसमें और एकदम सही हो जाएगा, जुड़ जाएगा, कोई समस्या नहीं आएगी। इस तरह के केसेस होते हैं अक्सर जिसमें ये देखिए थोड़ा हवा भी किया जा रहा है, तो साथ साथ सेटल होता जा रहा है। और एक प्लास्टर ऊपर से फिर से चला चढ़ा दिया जाएगा ताकि मजबूती आ जाए, जैसा देख सकते हैं दोस्तों। इस तरह कहीं भी फ्रैक्चर होता है तो समस्याएं बढ़ जाती हैं, पशु क्योंकि वेट होता है और तुरंत खड़ा होने लगता है, तो थोड़ी देर के लिए सेटल होना, उसके बाद सूख जाना बहुत ज़रूरी होता है, इमोबिलाइज करना ज़रूरी होता है। उसके बाद पशु अगर खड़ा भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी इस तरह के कंडीशन में। जैसा कि ये देख सकते हैं स्थिति हो गई है, तो ये है ठीक हो जाएगा एकदम से, कोई समस्या इसमें नहीं आएगी। प्लास्टर चढ़ा दिया गया है, देख सकते हैं एकदम से बहुत अच्छे तरीके से सेट कर दिया गया है। हवा कर दिया जा रहा है, थोड़ा सूखने के बाद अच्छे से जैसे सूख जाएगा तो पशु को बैठा दिया जाएगा या खड़ा कर दिया जाएगा, फिर टहलेगा, कोई दिक्कत।